हेलो साथियों, welcome to the Exampur. हमें Exampur कलम से क्रांति की ओर। नमस्कार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो क्लास आपकी एक और नई क्लास शुरू हो चुकी है, जुड़ेंगे हमारे साथ सारे लोग। आज की जो आपकी क्लास है वो है आपकी ओशियंस की, महासागरों की। जैसे कि आप सबको पता है किसकी है, महासागरों की है। जैसे कि आप सबको पता है हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी का लगभग 71%, लगभग 71% हिस्सा महासागरों के द्वारा या उनमें सागरों के द्वारा कह सकते हैं, लगभग 71% हिस्सा हमारी पृथ्वी का महासागरों या सागरों अर्थात वाटर बॉडी के द्वारा घिरा हुआ है। केवल उनतीस परसेंट, उनतीस परसेंट हिस्सा पर ही पृथ्वी की मुख्य भूमि है, जहाँ पर दुनिया के सारे देश स्थित हैं। हम आज इसी के बारे में देखेंगे, महासागर के बारे में। हमारे पास पांच महासागर हैं। कितने हैं टोटल? पांच महासागर हैं। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, तीसरा है हिंद महासागर, चौथा है आर्कटिक महासागर, पांचवा है अंटार्कटिक महासागर। अंटार्कटिक महासागर, ये आपने नाम शायद नया सुना होगा, इसका नाम है अंटार्कटिक महासागर। हालांकि इसको दक्षिणी महासागर के रूप में जानते हैं। किसको? दक्षिणी महासागर के रूप में जानते हैं, साउदर्न ओशियन कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? साउदर्न ओशियन कहते हैं। दक्षिणी महासागर के रूप में इसको हम लोग जानते हैं। तो ये भी आपका एक महासागर है। आगे हम लोग चलते हैं महासागर की तरफ। एक एक महासागर को हम लोग देखेंगे। पहले दिख रहा होगा आपका प्रशांत महासागर। क्या दिख रहा है? प्रशांत महासागर आपको दिख रहा है। प्रशांत महासागर की अगर हम लोग हम लोग बात करें तो प्रशांत महासागर है कहाँ? जो आपको दिख रहा है साउथ पैसिफिक और नॉर्थ पैसिफिक, ये उत्तरी प्रशांत महासागर है, ये आपका दक्षिणी प्रशांत महासागर है। तो प्रशांत महा, महासागर दोनों एक ही है, ठीक है। ये इधर अमेरिका आपकी, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के पश्चिम में हो जाएगा। और ये आपका क्या है? एशिया और ऑस्ट्रेलिया, एशिया और ऑस्ट्रेलिया के पूरब का हिस्सा पूरा का पूरा क्या है ये? प्रशांत महासागर। ये दुनिया का सबसे बड़ा महासागर, आपको दिख भी रहा हो कितना बड़ा महासागर है। ये आपका उत्तरी अमेरिका, ये आपका उत्तरी अमेरिका, ये दक्षिणी अमेरिका, और ये आपका क्या है? ये आपका एशिया और ये आपका ऑस्ट्रेलिया, और इसके बीच का पूरा हिस्सा क्या है आपका? प्रशांत महासागर का हिस्सा है। यहाँ पे नाम भी लिखे हुए हैं, ये नॉर्थ अमेरिका, ये साउथ अमेरिका, ये आपका एशिया और ये आपका ऑस्ट्रेलिया। और बीच का जो सागर है पूरा का पूरा क्या है? प्रशांत, पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर। चलिए प्रशांत महासागर देखें, बात करें कि यह विश्व का सबसे विशाल महासागर है। क्या है? विश्व का सबसे विशाल महासागर है, सबसे बड़ा महासागर है विश्व का, ठीक है। यह एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीपों से घिरा हुआ है। इसमें कुछ नया नहीं, हमने पीछे देख लिया है और मैप से याद रखने की कोशिश रखेंगे, कोशिश करेंगे कैसे याद रखेंगे। ये अमेरिका और इसके पश्चिम का तो क्या हो जाएगा? एशिया और ऑस्ट्रेलिया के पूरब का हिस्सा क्या हो जाएगा आपके? तो किस किस से घिरा है? नॉर्थ अमेरिका। आप ऐसे याद रखें कि अमेरिका के नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के पश्चिम का हिस्सा है, तो अपने आप एशिया और ऑस्ट्रेलिया के पूरब का हिस्सा हो जाएगा, आप आराम से समझ सकते हैं, ठीक है। हम्म आराम से समझ सकते हैं। तो एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका तथा दक्षिण अमेरिका महाद्वीपों से घिरा हुआ है। इसका क्षेत्रफल कितना है? इसका क्षेत्रफल सोलह दशमलव पाँच करोड़ वर्ग किलोमीटर है। कितना है? सोलह दशमलव पाँच करोड़ वर्ग किलोमीटर है। दुनिया में जितनी भी स्थल भूमि है, क्या है, ध्यान से सुनेंगे इस आंकड़े को, दुनिया में जितनी भी स्थल भूमि है, दुनिया के जितने देश हैं, दुनिया के जितने महाद्वीप हैं, सात महाद्वीप हैं, उन सारे भूमि को मिला के जो आपकी लैंड है, ज़मीन है, उसका एक तिहाई हिस्सा है आपका क्या, प्रशांत महासागर। दुनिया में लगभग इक्यावन करोड़ किलो वर्ग किलोमीटर स्थल भूमि है, उसका लगभग साढ़े सोलह करोड़ वर्ग किलोमीटर महा प्रशांत महासागर का क्षेत्रफल है। Its area is 16.5 million 16.5 million square kilometre. ये 16.5 नहीं होगा बल्कि एक सौ एक सौ पैंसठ होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? एक सौ पैंसठ होगा। हम्म, यहाँ पे आंकड़ा गलत लिखा हुआ है, कर लेना इसको करेक्ट। ये पैंसठ, एक सौ पैंसठ मिलियन स्क्वायर वर्ग स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। इसमें हम्म, इसमें विश्व का सबसे गहरा गर्त, विश्व की सबसे गहरी गर्त, इसे हम मेरियाना ट्रंच या मेरियाना गर्त के रूप में जानते हैं, ग्यारह हजार बाईस मीटर गहरी है। कितनी है? ग्यारह हजार बाईस मीटर गहरी है। आगे चलते हैं, इसको करेक्ट कर लेना, टाइप ये टाइपिंग करते समय ये पॉइंट लग गया, एक सौ पैंसठ मिलियन होगा यहाँ पे, ठीक है, एक सौ पैंसठ एम स्क्वायर किलोमीटर या किलोमीटर स्क्वायर। आगे चलते हैं हम लोग। ऑस्ट्रेलिया की पूर्वी सीमा पर प्रबाल द्वीप है, जिसे ग्रेट बैरियर द्वीप भी कहते हैं। क्या है? ऑस्ट्रेलिया की पूर्वी सीमा पर, ऑस्ट्रेलिया की पूर्वी सीमा पर, जैसे कि यहाँ यहाँ पे हम देख सकते हैं ये वाला क्षेत्र, ये क्या है? पूर्व प्रबाल द्वीप है ये आप सारे के सारे। ऑस्ट्रेलिया की पूर्वी सीमा पर क्या है? प्रबाल द्वीप हैं, प्रबाल द्वीप हैं, ठीक है, हाँ प्रबाल द्वीप हैं, जिसे great barrier great barrier reef या ग्रेट बैरियर द्वीप भी कहते हैं। यह विश्व का सबसे बड़ा प्रबाल द्वीप है। कौन? Great Barrier. Great Barrier is the largest, Great Barrier is the largest coral island. क्या हो जाएगा? It's the largest coral island of world. तो क्या हो जाएगा? There is also the coral island on the eastern border of Australia which is also known as the Great Barrier Island. It is the world largest coral island. इस महासागर में रिंग ऑफ फायर क्षेत्र की उपस्थिति देखने को मिलती है। रिंग ऑफ फायर क्या होता है? Ring of fire, ring of fire क्षेत्र की उपस्थिति देखने को मिलती है। अर्थात कहने का मतलब ये है, रिंग ऑफ फायर मतलब इसके चारों तरफ आग का गोला है। इसका क्या मतलब है? जे, जैसे कि आपके जो पैसिफिक ओशिन है, प्रशांत महासागर है, इसके चारों तरफ जो स्थल भूमि है, उस स्थल भूमि के किनारे पर ज्वालामुखी हैं। ज्वालामुखी हैं प्रशांत महासागर की स्थल भूमि के किनारे पर। दुनिया के 75 परसेंट स्थल जो ज्वालामुखी हैं लगभग साढ़े चार सौ के आसपास, वो इसी के तटीय एरिया में पाए जाते हैं। मैं आपको दिखाऊँगा एक फिगर के माध्यम से। ये है आपका रिंग्स ऑफ फायर। क्या है ये आपका रिंग्स ऑफ फायर? कितने सारे ज्वालामुखी हैं ये इसके चारों तरफ हैं। प्रशांत महासागर के चारों तरफ ज्वालामुखी हैं आपके, लगभग साढ़े चार सौ ज्वालामुखी हैं। दुनिया के लगभग पचहत्तर परसेंट ज्वालामुखी कितने? दुनिया के लगभग पचहत्तर परसेंट ज्वालामुखी प्रशांत महासागर के ही कैसे हैं? प्रशांत महासागर के ही आसपास हैं, इसके किनारे बसे हुए हैं, ठीक है, इसके किनारे स्थित हैं। तो क्या हो जाएगा, इसीलिए इसे रिंग्स ऑफ फायर कहते हैं। आग का गोला, आग का गोला है इसके चारों तरफ, ठीक है, तो इसीलिए इसे क्या कहते हैं, रिंग्स ऑफ फायर कहते हैं। अगले, अगले, हाँ, अगले <clears throat> नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। अटलांटिक महासागर, तो ये खत्म हो जाता है ना। इस क्षेत्र में विश्व के 75 परसेंट से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, ठीक है। अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर की हम लोग बात करें, किसकी बात करें, अटलांटिक महासागर की हम लोग बात करें तो अटलांटिक महासागर में, अटलांटिक महासागर की हम लोग बात करें तो अटलांटिक महासागर एक तरफ आपके अफ्रीका, क्या है, एक तरफ आपके अफ्रीका, ये आपका यूरोप, क्या है, यू यूरोप, और ये है आपका क्या, ये उत्तरी अमेरिका और ये आपके दक्षिणी अमेरिका। इसके बीच का जो क्षेत्र है वो आपका अटलांटिक महासागर, क्या है ये आपके अटलांटिक महासागर। एक तरफ ये ग्रीनलैंड है आपका, क्या है ग्रीनलैंड, ये पूरा का पूरा नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, और फिर ये आप नीचे जाएँगे तो आप अंटार्कटिका की तरफ चले जाएँगे, ठीक है, और इधर साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्री दक्षिणी साउथ अफ्रीका नीचे, उसके बाद अफ्रीका के अन्य देश, और फिर यूरोप की तरफ प्रवेश कर जाते हैं। तो ये जो आपका बीच में दिख रहा है ये आपका क्या, अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, जबकि इसके इधर का क्षेत्र है प्रशांत महासागर, क्या है प्रशांत महासागर। इधर आएँगे तो ये पड़ेगा हिंद महासागर, इधर क्या है आपका हिंद महासागर का क्षेत्र है। चलिए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। अटलांटिक महासागर ये एस के आकार की है, इस महासागर का जो आकार है, शेप है, एस शेप है। कैसी है, एस शेप। कभी कभी एट शेप लिखा होता है, बिल्कुल दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, ये एस शेप तो ये है। अगर देखा जाए, आप लोग यहाँ देखना चाहो, ये यहाँ पे आप लोग अगर देखना चाहो तो ये एस शेप है। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि एस शेप में कौन सा महासागर है, तो एस शेप ही तो है, ठीक है, एस शेप कभी कभी आठ हो जाता है, लोग इसे आठ बनाते हैं, तो ये आठ भी आठ शेप की तरह लग रहा है ना, तो ये एस शेप या आठ शेप, एट जो आपका होता है, ठीक है, उस शेप में है। इस महासागर के मध्य कटक मौजूद हैं, इस महासागर के मध्य क्या है, मिडिल रिज मौजूद है। इसका क्षेत्रफल 8.3 करोड़ वर्ग किलोमीटर है। क्या है इसका क्षेत्रफल 8.3 करोड़ वर्ग किलोमीटर है, लगभग उससे आधा। जो आपका प्रशांत महासागर था उसके लगभग एक बट्टे दो, वो साढ़े सोलह करोड़ वर्ग किलोमीटर था, ये लगभग 8.3।
इसका अगर कुल क्षेत्रफल की हम लोग बात करें, अटलांटिक ओशिन के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो ये 10.6 हो जाता है 10.6 इसमें कुछ छोटे छोटे समुद्र हैं, उनको अगर मिला लिया जाए तो इसका कुल क्षेत्रफल 10.6 करोड़ वर्ग किलोमीटर हो जाता है, ठीक है, करोड़ वर्ग किलोमीटर हो जाता है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं, इसमें सारगेसो सागर पाया जाता है। इसमें क्या है, सारगेसो सागर इसी अटलांटिक महासागर का हिस्सा है, याद रखेंगे। सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड, अभी बताया मैंने, सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड विश्व का क्या है, ये सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड, जो कि उत्तरी ध्रुव की तरफ पड़ता है, कनाडा के उत्तर पूर्वी दिशा में पड़ता है। ये ग्रीनलैंड आपका यहीं पाया जाता है, ठीक है, इसके लास्ट छोर पे आपका क्या है, ग्रीनलैंड है। आगे चलते हैं हम लोग। हम्म, ग्रीनलैंड अटलांटिक महासागर से ही घिरा है, जो कि पूरे वर्ष पूरे वर्ष बर्फ से ढका रहता है। पूरे वर्ष क्या रहता है, बर्फ से ढका रहता है। आगे चलते हैं हम लोग। यह उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप तथा अफ्रीका से घिरा है। ये मैं आपको पहले ही समझा चुका था कि यह उत्तरी अमेरिका, हाँ ये है आपका उत्तरी अमेरिका, ये आपका दक्षिणी अमेरिका, ये आपका क्या यूरोप और ये आपका अफ्रीका, इससे घिरा हुआ महाद्वीप, महादेश, महासागर है। तो इस महासागर का सबसे गहरा गर्त प्यूर्टो रिको गर्त है। क्या है, प्यूर्टो रिको गर्त है। कभी कभी इसको प्यूर्टो रिको कहा जाता है, हिंदी में हम लिख सकते हैं प्यूर्टो रिको, बहुत जगह मिल जाएगा आपको, प्यूर्टो रिको मिल जाता है, ठीक है। तो प्यूर्टो रिको कहा जाता है इसको। प्यूर्टो रिको क्या है, इस महासागर की सबसे गहरी गर्त है। कौन से महासागर की, आपकी अटलांटिक ओशिन की, ठीक है, अटलांटिक ओशिन की ये सबसे गहरी गर्त है। आगे चलेंगे हम लोग इसके बाद। हम्म आगे आपके पास हिंद महासागर। हिंद महासागर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा, क्या हो जाएगा, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है। दूसरा सबसे बड़ा कौन सा था, अटलांटिक ओशिन। पहला कौन सा था, प्रशांत महासागर। तो पहला था प्रशांत महासागर, दूसरा था अटलांटिक ओशिन और तीसरा था हिंद महासागर। तो पी ए एच इस, इस ऑर्डर में आना, P A H Atlantic, A T कर देना इसको, पी ए एच, ठीक है। तो अटलांटिक महासागर के बाद फिर क्या आ जाएगा आपका, हिंद महासागर, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो इसका क्षेत्रफल लगभग, इसका क्षेत्रफल लगभग seven point five six crore kilometre, seven point five six crore वर्ग किलोमीटर, ठीक है, सेवन पॉइंट फाइव सिक्स लगभग एशिया के क्षेत्रफल से डेढ़ गुना, एशिया के क्षेत्रफल से लगभग डेढ़ गुना इस क्षेत्रफल का, इस महासागर का क्षेत्रफल है। ये ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर है, भारत के नाम पर, इसे हिंदुस्तान या इंडियन ओशन कहा जाता है। इसके पश्चिम में क्या है आपके दक्षिण, पश्चिम में क्या है आपका अफ्रीका महाद्वीप, इसके पूरब में आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और इसके उत्तर में आपका एशिया महाद्वीप, और बीच का पूरा क्षेत्र क्या है आपका, पूरा क्षेत्र है आपका हिंद महासागर। क्या है इस पूरा क्षेत्र, हिंद महासागर, बहुत बड़ा महासागर, ठीक है, तीसरा दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर, ठीक है।
जब इसको क्रॉस करके आप आगे जाएँगे इंडोनेशिया को वगैरह, इंडोनेशिया वगैरह वगैरह को ऑस्ट्रेलिया के आगे, तो आप प्रशांत महासागर में पहुँच जाएँगे। और इसके इधर जाएँगे तो आप अटलांटिक महासागर में पहुँच जाएँगे, ठीक है। ये भी याद रखने की चीज़ है, आप कहाँ पहुँच जाएँगे? अटलांटिक महासागर में। चलिए, तो हिंद महासागर की हम लोग बात कर रहे थे, किसकी बात कर रहे थे? हिंद महासागर की बात कर रहे थे। हिंद महासागर की, चलिए आगे देखते हैं। हिंद महासागर यह एकमात्र ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है। क्या रखा गया है? जिसका नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है। यह it is it is the only ocean that has been named after a country, after नहीं, नेम्ड ऑन ए कंट्री, ठीक है। यह ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका और एशिया महाद्वीपों से घिरा है। ये क्या है? ऑस्ट्रेलिया, अभी बताया मैंने, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, एशिया महाद्वीपों से घिरा हुआ है, ठीक है। इसका क्षेत्रफल 7.3, इसका क्षेत्रफल कितना है? 7.3। ये करेक्ट कर लेंगे यहाँ पे 7.3, कई सारी जगह, कई पुस्तक में 7.3 लिखा हुआ है, लेकिन टोटल हो जाएगा आपका 7.56 करोड़ किलोमीटर, ठीक है। कई पुस्तक में बहुत कंफ्यूज करती हैं बहुत सारी पुस्तक, कई किताबों में आपका 7.3 करोड़ वर्ग किलोमीटर लिखा हुआ है। पूरा टोटल डाटा हो जाएगा आपका, या टोटल एरिया हो जाएगा आपका कितना? टोटल एरिया हो जाएगा आपका 7.56 वर्ग किलोमीटर, 7.56 वर्ग किलोमीटर इसका टोटल क्षेत्रफल है। ये बदलता कब है? जब इसमें किसी खाड़ी को मिला लिया जाता है। जैसे बहुत सारी खाड़ी होती हैं, छोटे-छोटे वाटर बॉडी होती हैं, इनको ऐड करके बहुत सारी किताबें उनको छोड़ देती हैं, कई सारी किताबें उनको ऐड करके इसका क्षेत्रफल बताती है, तो ये ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। इसका सबसे गहरा गर्त कौन सा है? सुंडा गर्त है। सुंडा इसका सबसे गहरा गर्त है। और अगर इसकी बात करें हम लोग कि कितना गहरा है ये सुंडा गर्त की, अगर हम लोग बात करें कि कितनी गहरी है, तो ये गहरी है लगभग 7,725 मीटर, 7,725 मीटर सुंडा गर्त। इसे हम जावा गर्त भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इसे हम जावा गर्त भी कहते हैं। तो आपके जो सुंडा गर्त है, जावा गर्त है, उसकी, हाँ, सुंडा ट्रेंच इसे कह सकते हैं इंग्लिश में। तो इसकी जो गहराई है 7,725 मीटर है, जो इंडोनेशिया द्वीप के पास पाया जाता है, इसीलिए इसको जावा कहते हैं, क्योंकि जावा क्या है? इंडोनेशिया का एक द्वीप है, इंडोनेशिया द्वीप के पास पाया जाता है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। आर्कटिक महासागर आपको दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है? आर्कटिक महासागर आपको दिख रहा है। आर्कटिक महासागर के बारे में हम लोग देख लेते हैं। यह उत्तरी ध्रुव में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ये उत्तरी ध्रुव में स्थित है। यह सबसे ठंडा महासागर है, क्योंकि पोलर पे है, क्या है? नॉर्थ पोल पे है, और पोल पे आपको पता ही होगा बर्फ पड़ती रहती है हमेशा, बर्फ जमी रहती है इस महासागर में। इसका क्षेत्रफल लगभग चौदह मिलियन, चौदह मिलियन वर्ग किलोमीटर। इसका मतलब कितना हो जाएगा? 1.406, ठीक है, वन पॉइंट एक करोड़ चालीस लाख साठ हजार के आसपास, एक करोड़ चालीस लाख साठ हजार वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। एक करोड़ चालीस लाख साठ हजार के आसपास, अर्थात ये दुनिया का सबसे छोटा महासागर है। क्या हो जाएगा? दुनिया का पांचवा सबसे छोटा, पांचवा क्या, पांचवी महासागर है हमारे पास, तो सबसे अंतिम या सबसे छोटा महासागर है आपका कौन सा? अ, सबसे छोटा महासागर है आपका कौन सा? आर्कटिक ओशियन। आर्कटिक ओशियन जो कि नॉर्थ पोल पर पड़ता है, ठीक है, कहाँ पड़ता है? नॉर्थ पोल पर पड़ता है। हाँ जी, नॉर्थ पोल पर पड़ता है। अगर इसके कोस्ट लाइन की बात करें, किसकी बात करें हम लोग, कोस्ट लाइन की बात करें तो पैंतालीस हज़ार तीन सौ नब्बे इसकी समुद्रीय सीमा है। क्या है, जो सीमा इसकी स्थल से लगती है, किससे लगती है, स्थल से लगती है, पैंतालीस हज़ार तीन सौ नब्बे किलोमीटर। इसकी एवरेज गहराई की अगर हम लोग बात करें तो इसकी एवरेज गहराई है एक हज़ार अड़तीस मीटर। कितनी है, एक हज़ार अड़तीस मीटर इसकी एवरेज गहराई, लगभग एक किलोमीटर गहराई आपका क्या, आपका आर्कटिक महासागर। मैप पे अगर हम लोग देखना चाहें तो आर्कटिक महासागर कहाँ है, मैप लगाना मैं यहाँ पे भूल गया, आ, मैं बट जुगाड़ करता हूँ आपके लिए। ये आपका आर्कटिक महासागर। जब आप इस क्षेत्र के आगे बढ़ेंगे, ये वाला, ये वाला जो हिस्सा है आपका आर्कटिक महासागर का हिस्सा है, ठीक है, ये वाला, इसलिए छोटा महासागर भी है आपका, ये छोटा है। तो आपने तीन महत्वपूर्ण कौन से हो जाएंगे, ये आपका, ये आपका अटलांटिक महासागर, ये आपका प्रशांत महा, सॉरी हिंद महासागर, ये आपका प्रशांत महासागर। ये तीन सबसे बड़े महासागर हैं, सबसे बड़ा प्रशांत, दूसरा अटलांटिक और तीसरा हिंद महासागर। चौथा आपका इधर पड़ेगा, इसे हम दक्षिणी महासागर कहते हैं। क्या कहते हैं, दक्षिणी, साउदर्न ओशिन कहते हैं, साउदर्न ओशिन। और पांचवा आपका नॉर्थ पोल पे पड़ेगा। किस पे पड़ेगा, नॉर्थ पोल पे। तो साउथ पोल चौथा, नॉर्थ पोल पांचवा। आगे चलते हैं हम लोग। आगे आपकी स्क्रीन पर आर्कटिक के बाद, आर्कटिक के बाद, आर्कटिक के बाद देखेंगे हम लोग साउदर्न ओशिन। क्या हो जाएगा, साउदर्न ओशिन 20 मिलियन, 20 मिलियन मतलब 2 करोड़। क्या हो जाएगा, 2 करोड़ लगभग इसका क्षेत्रफल है। कितना है, 2 करोड़। तो मैं याद दिला देता हूँ, पहले कितना था, सबसे बड़े का साढ़े साढ़े सोलह, फिर उसके बाद कितना था 8.3, टोटल 10.6 के आसपास 8.3, फिर उसके बाद कितना था 7 हिंद महासागर का, ठीक है। उसके बाद फिर कितना है आपका इसका 2 करोड़, और फिर उसका कितना है 1.4। ये सबसे छोटा, ये, ये ऑर्डर है आपका, क्या है ये आपका ऑर्डर है, ठीक है, महासागरों के। इनके बाद छोटे छोटे महासागर रह जाते हैं, उनको इसमें ऐड नहीं किया जाता है, उनमें इसको ऐड नहीं किया जाता है, ठीक है। हम इसके बारे में बात कर लेते हैं साउदर्न ओशियन की। तो 20.33 मिलियन किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, अर्थात 2 करोड़ किलोमीटर इसका वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। दक्षिणी महासागर के इसका नाम है, इसे अंटार्कटिक महासागर या ऑस्ट्रेलियाई महासागर के रूप में भी जाना जाता है। क्या इसे अंटार्कटिक महासागर या फिर ऑस्ट्रेलियाई महासागर के रूप में भी जाना जाता है। इस महान महासागर में सबसे दक्षिणी जल शामिल है। क्या सबसे दक्षिणी जल का मतलब पृथ्वी पर जो साउथ पोल पर जल है वो इसका हिस्सा है, वो इसका क्या है, इसका जल है, जिसे आमतौर पर साउथ सिक्सटी डिग्री साउथ अक्षांश या दक्षिण में लिया जाता है। कहाँ लिया जाता है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका ये वाला हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, सामान्य तौर पर 60 डिग्री जब आप भूमध्य रेखा से जाएंगे, भूमध्य रेखा लगभग यहाँ से गुजरती है, ठीक है, लगभग यहाँ से गुजरती है, ये भूमध्य रेखा मान सकते हैं। तो भूमध्य रेखा से आप 60 डिग्री साउथ में चले जाएंगे तो आपका क्या आएगा फिर, तब आपका आएगा दक्षिणी महासागर, तब आपका आएगा क्या, दक्षिणी महासागर। हाँ, तो क्या कहेंगे हम लोग, इसे सिक्सटी डिग्री साउथ अक्षांश के, के दक्षिण में लिया जाता है और यह अंटार्कटिका को घेरता है। किसको घेरता है, अंटार्कटिका को, जो कि एक महाद्वीप है आपका, क्या है, अंटार्कटिका को घेरता है। चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है आपका अंटार्कटिका।
इस तरह इसे पाँच प्रमुख महासागरीय विभाजनों में विभाजनों में चौथा सबसे बड़ा माना जाता है। क्या माना जाता है? चौथा सबसे बड़ा, मैंने बताया ना चौथा सबसे बड़ा, ये हो जाएगा आपका चौथा सबसे बड़ा, पांचवा सबसे बड़ा, पांचवा क्या हो जाएगा अंतिम और लास्ट आपका उत्तरी महासागर था, जिसे हम जिसे हम आर्कटिक महासागर के रूप में जानते हैं नॉर्थ पोल पर। तो पांचवा वो, ये चौथा सबसे बड़ा, ठीक है। प्रशांत, अटलांटिक और भारतीय महासागरों की तुलना में, भारतीय मतलब हिंद महासागर की तुलना में, हिंद महासागर की तुलना में छोटा, लेकिन आर्कटिक महासागर से बड़ा है। यह महासागरीय क्षेत्र है जहाँ गर्म पानी उत्तर की ओर बहता है। यहाँ से जो गर्म पानी है ना, गर्म जल धाराएँ हैं वो उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं, उत्तर की ओर बहती हैं। यहाँ से गर्म जल धाराएँ उत्तर की ओर बहती हैं आपके दक्षिणी ध्रुव की तरफ से, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। आगे आपका है, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, ये है आपका साउदर्न ओशन। क्या है ये? आर्कटिक जो अटलांटिक है आपका, क्या है? अटलांटिक है, इसको घेरे हुए है। इस अटलांटिक को घेरे हुए आपका क्या, अटलांटिक को घेरे हुए आपका अंटार्कटिका को, सॉरी अंटार्कटिका जो महाद्वीप है जहाँ पर लोग नहीं रहते, लगभग चार हजार के आसपास लोग यहाँ पे रहते हैं। बाकी के बर्फ है पूरे क्षेत्र में, यहाँ पे बहुत सारे देशों के हिम जो हिमाद्री स्टेशन है वो लगाए गए हैं, जैसे कि भारत का भी यहाँ पर लगा हुआ है। तो इसी प्रकार से साउदर्न ओशन आपका क्या है, अंटार्कटिका के सामने क्या बनाता है, सर्किल बनाता है। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आपका अंटार्क साउदर्न स्पीयर, साउदर्न स्पीयर में आपका क्या हो जाएगा, साउदर्न ओशन या दक्षिणी महासागर, जिसे हम किसके रूप में जानते हैं, अंटार्कटिक महासागर के रूप में जानते हैं। तो याद रखने की चीज़ है, ठीक है। चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, और हाँ आज की क्लास में बस इतना ही। कल एक कल एक और ज़बरदस्त क्लास होगी इस महासागर के बाद। पीडीएफ इस क्लास के नीचे मिल जाएगी। आज मेरी वैसे भी आवाज़ नहीं निकल रही थी, बारह घंटे की मैराथन के बाद गले पे ज़बरदस्त स्वेलिंग है। चलिए तो हम लोग चलते हैं। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.